नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी चैनल Agri Study पे। आज हम डिस्कशन करेंगे Bsc Agriculture Admission के बारे में। जैसे कि आपको पता है Bsc Agriculture पढ़ने का डिमांड बहुत बढ़ गया है, लेकिन स्टूडेंट्स को पता नहीं है कहाँ पे एडमिशन ले और कैसे एडमिशन ले। इस वीडियो में हम बताएंगे कहाँ पे पढ़ना है, सीट्स कितना रहता है, एग्ज़ाम देना पड़ता है या नहीं पड़ता, और Private college में पढ़ना अच्छा होता है या बुरा, आपको डोनेशन दे के Private college में पढ़ना चाहिए या नहीं चाहिए। तो चलिए वीडियो को आज देर ना करते हुए शुरू करते हैं। Bsc agriculture admission entrance exam देके और एंट्रेंस एग्जाम ना देके दो तरीके से भी हो सकता है। पहले हम बात कर लेते हैं एग्जाम देके कैसे एडमिशन ले सकते हैं। इसमें सबसे पहले आता है ICAR AIEEA all India entrance exam for under graduate agriculture. ICAR ये एग्जाम हर साल लेता है। इसके अलावा जो और एक आता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, हर एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी अपना खुद का एग्जाम लेता है। स्टेट Agriculture University, जो स्टेट Agriculture University होता है वो भी टॉप एग्जाम लेके एंट्रेंस करवाता है। इसके बाद आता है इसके बाद आता है AIEE eligibility. Minimum age क्या होना चाहिए, इसके लिए सबसे कम आपका उम्र होना चाहिए 16 साल। फिजिक्स, केमिस्ट्री आपका होना चाहिए, इसके साथ बायोलॉजी, होम साइंस, मैथमेटिक्स और एग्रीकल्चर में से किसी एक सब्जेक्ट होना चाहिए। आपको 10+2 में यानी कि बारह बारहवीं में आपका 50% मिनिमम मार्क्स होना चाहिए अगर आप जनरल या फिर ओबीसी में है। अगर आप एससी या फिर एसटी है तो आपका मिनिमम 40% मार्क्स होना चाहिए। ऊपर बताए गए किसी भी सब्जेक्ट में आपका सप्लीमेंट्री या फिर कंपार्टमेंट आना नहीं चाहिए। अगर किसी भी सब्जेक्ट में आपका कंपार्टमेंटल आ जाता है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, आप एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। तो ये था जो जो मेन एलिजिबिलिटी है इस एग्ज़ाम के लिए, वो सब हम बता चुके हैं। आप अच्छे से पढ़िए, ये एग्ज़ाम में बहुत बहुत सीट्स रहता है, तो आपका आसानी से बहुत अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। पिछले साल का हिसाब अगर दे, दो हज़ार एक सौ उनानबे सीट थे, 2189 कैंडिडेट का एडमिशन हुआ था 59 यूनिवर्सिटी में, जो कि बहुत ही अच्छे यूनिवर्सिटी है, इसमें एडमिशन हुआ था। आप अच्छे से प्रिपरेशन करिए इस एग्ज़ाम का। मैं बोलूँगा आप बायोलॉजी में बहुत ज़्यादा फोकस करिए, क्वेश्चन इतना टफ नहीं होता, लेकिन बायोलॉजी बहुत ओरिएंटेड होता है। इसके आगे आता है Central Agriculture University, Banaras Hindu university UP, Aligarh Muslim university Aligarh UP, Visva Bharati Santiniketan, Nagaland university Nagaland, Central Agriculture University Manipur, और लास्ट में आता है Rani Lakshmibai Central Agriculture University Uttar Pradesh. ये छह मेन Central Agriculture University है। इसमें से कुछ में एग्जाम होता है, कुछ में एग्जाम नहीं होता। पहले हम बात कर लेते हैं कहाँ कहाँ एग्जाम दे के हम एंट्रेंस ले सकते हैं। पहले आता है BHU यानी कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। ये बहुत ही अच्छा यूनिवर्सिटी है और बहुत ही हमारा पुराना एक यूनिवर्सिटी है। यहाँ पे जो एग्जाम होता है BHU UET यानी कि Banaras Hindu university university entrance test, इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आपका 12th में मिनिमम 50% मार्क्स होना चाहिए। आप इसके लिए बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन करिए क्योंकि BHU का प्लेसमेंट बहुत ही अच्छा होता है और इसमें अगर आपका एडमिशन हो जाता है बहुत अच्छा होता है। इसका टोटल सीट्स कितना है, B S C, B S C main में, मेन कैंपस में इसका 123 सीट्स है और राजीव गांधी जो साउथ कैंपस है RGSC, यहाँ पे टोटल 40 सीट्स है। तो कुल मिला के 163 सीट्स है। इसके आगे आता है AMU यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। हाल ही में 2017 में यहाँ पे एडमिशन स्टार्ट हुआ है एग्रीकल्चर पे। इसका एलिजिबिलिटी मिनिमम आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और इंग्लिश में टोटल 55% मार्क्स होना चाहिए। सीट्स कितना रहता है, इसका सीट्स रहता है 30 और एडमिशन इसका खुद का एंट्रेंस टेस्ट होता है। इसके आगे आता है Rani Lakshmibai central agriculture university जो कि 2014 में स्टार्ट हुआ है और इसमें एडमिशन होता है AIEEA के द्वारा। AIEEA ये पहले बताया गया, उसी एग्जाम से यहाँ पे एडमिशन होता है। इसके अलावा जो Central Agriculture University है उसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे। अब आते हैं स्टेट Agriculture University रैंकिंग पे। इस यहाँ पे मैंने बहुत सारे state agriculture top state agriculture university के नाम दे दिया। ये टॉप 10 में आते हैं। पहले आता है जीबी पंत यूनिवर्सिटी जो कि रैंक है 3। इसके बाद आता है चौधरी चरण सिंह हरियाणा का, इसका भी रैंक आता है 4। इसका क्या आता है प्रोफेसर जयशंकर तेलंगाना स्टेट, इसका आता है 6। इसका क्या आता है पंजाब Agriculture University, इसका आता है 7। जवाहरलाल नेहरू रैंक 9। इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय, इसका रैंक आता है 10। तो ये था top major state agriculture university. इसके आगे हम देखेंगे यहाँ पे आप एडमिशन कैसे ले सकते हैं। इसी सभी top agriculture university में आपको एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा। एंट्रेंस टेस्ट क्या-क्या होता है यहाँ पे ये हम आगे देखेंगे। पहले आता है जीबी पंत। जीबी पंत का जो एग्जाम होता है इसका नाम है GBPUAT। इसके आगे आता है चौधरी चरण सिंह, इसका एंट्रेंस टेस्ट होता है CCHAUET। इसके लिए एक आपको फैक्ट बता देता हूँ, चौधरी चरण सिंह पे आप अगर 10th पास है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। 10th पास अगर आप है तो आपका 6 ईयर का एग्रीकल्चर कोर्स होगा। इसके क्या कहते हैं प्रोफेसर जयशंकर, इसके लिए एडमिशन होता है EAMCET के द्वारा जो कि तेलंगाना स्टेट और साउथ के स्टेट के लिए होता है एग्जाम। पंजाब Agriculture University एक common entrance test CET लेता है। इसके आगे आता है जवाहरलाल नेहरू, इसका एक एंट्रेंस टेस्ट होता है जो कि एक प्रोफेशनल एग्जाम बोर्ड लेता है भोपाल का, मध्य प्रदेश का। इसके आगे आता है इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय, इसका भी खुद का एंट्रेंस टेस्ट होता है। तो इसमें से आप अगर एंट्रेंस टेस्ट क्लियर कर जाते हैं तो आप उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ सकते हैं। इसमें से कुछ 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 रूल्स होता है, ये आपको फॉलो करना पड़ेगा।
तो हम इसके आगे चलते हैं। इसके आगे देखते हैं विदाउट एग्जाम हम कहाँ एडमिशन ले सकते हैं। विदाउट एग्जाम हम तीन जगह पे एडमिशन ले सकते हैं, एसएयू यानी कि state agriculture university, central agriculture university और Private Agriculture College. इस तीन जगह पे हम विदाउट एग्जाम, कोई एग्जाम ना देके मार्क्स के बेसिस पे एडमिशन ले सकते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं Central Agriculture University, कौन कौन से Central Agriculture University में मार्क्स के बेसिस पे हो सकता है। पहला आता है विश्व भारती जो कि शांतिनिकेतन में है। यहाँ पे एलिजिबिलिटी है मिनिमम आपको 60% मार्क्स चाहिए क्लास टेंथ और टेन प्लस टू दोनों में, और चार मेजर सब्जेक्ट में आपका पास मार्क्स होना चाहिए। सीट यहाँ पे 55 सीट रहता है, बहुत ही अच्छा प्रीमियम एक इंस्टीट्यूट है, सेंट्रल गवर्नमेंट फंडेड है। तो आपका अगर मार्क्स अच्छा होता है तो आप यहाँ पे आराम से एडमिशन ले सकते हैं। इसके आगे कौन सा यूनिवर्सिटी आता है? इसके आगे आता है Central Agriculture University जो कि इम्फॉल में है। इसका मैं आपको वेबसाइट दिखा देता हूँ कितना टोटल सीट्स है। आप देख सकते हैं बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए टोटल कितना कितना सीट है। टोटल एक दस है, इस एक पाँच है, उसके बाद पाँच है, कुल मिला के टोटल सीट्स है यहाँ पे 44। और इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आपको higher secondary ten plus two pass करना पड़ेगा 50% मार्क्स लेके, मिनिमम आपका 50% मार्क्स होना चाहिए। और एक यहाँ पे पूरा बताया गया है कि एडमिसिबिलिटी स्ट्रिक्टली ऑन मेरिट, मतलब पूरा मार्क्स के बेसिस पे ही होगा, कोई एग्जाम एग्जाम कुछ नहीं होगा, ये पूरा बताया गया है यहाँ पे। आता है इसके आगे आता है एसएयू यानी कि स्टेट Agriculture University. स्टेट, बहुत सारे स्टेट Agriculture University अपने अपने खुद के स्टेट के लिए एडमिशन करवाता है, यानी कि आप उसी, आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं आप उसी स्टेट के जो भी स्टेट Agriculture University में है आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं। इसमें क्या है, इसमें बहुत सारे स्टेट में मैक्सिमम प्रीमियम इंस्टीट्यूट में कोई एग्जाम नहीं होता, आप वहाँ पे आराम से अपने मार्क्स के बेसिस पे एडमिशन ले सकते हैं। ये आपको खुद देखना पड़ेगा कि आप कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं और उसी स्टेट में आपका जो गवर्नमेंट फंडेड Agriculture University है वो कैसे कैसे कौन सा रूल रूल फॉलो करता है। हमारा बहुत सारा स्टेट Agriculture University है, इसमें से जो प्रीमियम इंस्टीट्यूट है, प्रीमियम मतलब टॉप टेन के बीच में आता है, मैक्सिमम एग्जाम के एग्जाम लेके करवाता है। तो इसके आगे आता है Private Agriculture College, जिसके बारे में आपको मैं थोड़ा बहुत डेटा देना चाहूंगा। Private Agriculture College में बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पैसा दे के एडमिशन ले लेते हैं और वहाँ पे क्या होता है, मेरिट लिस्ट भी चेक नहीं करवा करते हैं और एंट्रेंस टेस्ट तो होता ही नहीं है। तो आपको ये करना चाहिए या नहीं, पैसा दे के डोनेशन दे के Private Agriculture College में पढ़ना चाहिए या नहीं, तो इसके बारे में मैं आपको बाद में थोड़ा एक स्क्रीनशॉट दूंगा। आ, तो आप पहले बात कर लेते हैं पढ़ना चाहिए या नहीं। मेरे ख्याल से आपको कोई भी Private Agriculture College में जो ICAR accredited नहीं है वहाँ पे पढ़ना नहीं चाहिए। आप अपने करियर को खतरे में डाल रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप देख सकते हैं ये जो स्क्रीनशॉट मैं दे रहा हूँ ये अभी जेआरएफ के लिए जो ICAR का मैनुअल है, मैनुअल से मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ पे पूरा स्ट्रिक्टली बताया गया है जो सात Agriculture College है, इलाहाबाद स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर, इसके आगे आता है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, उसके आगे जो नंबर नंबर थ्री पे जो आता है गुरु काशी यूनिवर्सिटी, उसके आगे आता है M S Swaminathan school of agriculture, number five पे आता है college of agriculture and technology, इसके आगे आता है शिक्षा और अनुसंधान भुवनेश्वर, नंबर सेवन पे आता है school of agriculture ITM university. ये सात Private Agriculture College सिर्फ यही सात ICAR एक्रीडिटेड है। ये ICAR एफिलिएटेड या फिर और कुछ नहीं है, ICAR एक्रीडिटेड है। तो इसका मतलब क्या है, बहुत सारे university स्टूडेंट्स को धोखा देते हैं ये बोल के कि उनको आईसी वो ICAR का जो सिलेबस है वो फॉलो करते हैं, लेकिन इसका पूरा रूल अलग है। अगर कोई भी university ICAR एक्रीडिटेड नहीं है तो वो जेआरएफ एग्जाम नहीं दे सकते। जेआरएफ एग्जाम होता है एमएससी एंट्रेंस के लिए, और आप ICAR का कोई भी जेआरएफ एग्जाम दे के आप एमएससी में एंट्रेंस नहीं ले सकते। और अगर आपका स्टेट का university आपको एमएससी करने के लिए रिजेक्ट कर देता है तब आप ICAR इसमें कोई इंटरफेयर नहीं करेगा, स्ट्रिक्टली बताया गया है इसमें। तो आप करें तो करें क्या, आप इसमें मुझे मेरे सलाह ले तो आप अच्छे से पढ़ाई करिए, नंबर क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ पे अच्छे से पढ़ाई करिए और आप अच्छा मार्क्स स्कोर करिए, आप आराम से कोई भी अच्छा Agriculture College में एडमिशन ले पाएंगे। और अगर आपका एडमिशन मेरिट के बेसिस पे नहीं होता है तो आप प्रिपरेशन अच्छे से करिए, AIEEA के लिए आपका आराम से क्रैक हो जाएगा। आपके लिए बेस्ट ऑफ लक। अगर अच्छा लगा तो Please like.